तो रभिनेंदर 9 की बात करेंगे, 8 की बात कर चुके हैं, 6 की, 7 की और 1 से लेकर 6 की बात कर चुके हैं, हम बात कर रहे हैं साथ में घर में अगर 9 नमबर लिखा हो सबसे पहले आपको समझने की ये देरी है कि नमबर 9 जो होता है, सैगिटेरियस धनू होता है और ये आशा, ऑप्टिमेस्टिक का, नमबर 9 कुंडली का ये वाला घर होता है, गुरू का घर होता है, टीचिंग का घर होता है तो ये जो नमबर है, ये जो राशी है, ये पॉस्टिविटी की है, ऑप्टिमेस्टिक की है, ग्यान की खोच की है, यात्रा की है, और विस्तार की महत्विकी है, और जो ग्रह होंगे उसी हिसाब से अपना फल देंगे यहाँ एक बात धान देने की वाली बात है कि धनूराश्ची में बहुत सारे ग्रह एक साथ अगर होंगे तो कुछ जटिल प्रभाव हो सकता है और एक साथ दिस्टी हो या यूती हो तब भी समगर प्रभाव वो निधायत करते हैं तो वीडियो का अंतक देखें देखें गणपती जी आपको देख रहे हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर डालें नोटिफिकेशन बैल को दबा दीचिए क्योंकि ऐसी वीडियो आपको कहीं नहीं मिलने वाली अगली बात आपके जो ये प्लैनेट हैं आपके चार्ट में किसी का अस्त हो सकता है किसी का नीच का हो सकता है किसी की डिगरी कम हो सकती है कोई बिध हो सकता है कोई मृत हो सकता है तो ये रिजल्ट अपने हिसाब से च ठीक है जी लेकिन जो पानी पियेंगे वो पानी होगा औहम जो जाएगा वो शरीर के अंदर ही जाएगा और नमबर नौ साथ नमबर में लिखा है और सूरदे बैठे हैं तो क्या सूर्य धनूराशी में आपकी जीवन साथी को बहुत ज़्यादा आप्टिमेस्टिक बनाएंगे वो आपके उपर विश्वास करने वाला होगा आपने हाँ कर दी तो वो हाँ है ना कर दी तो ना है बहुत ज़्यादा पॉस्टिव बनाएगा और वो आपको independent करने के लिए कहेगा independent वो सुतंतरता प्रशंद करेगा सुतंतरता की खोज और ज्यांकी खोज की सिकता है संके जिस्टे में साकरात्मक डिष्ट्रिकाउन एक दूसरे का समर्थन और सुतंतरता का समान ही करवाता है क्योंकि सूर्ज जो है वो अपने गुरू के घर में है और उनकी बहुत इज़त करते है चंद माँ अगे इन गुरू के घर में है इनके बीच में आपको वैदिक कहानी भी पता होगी दोनों के बीच में कुछ ना कुछ मतभेद है इनका मतवेद कहीं न कहीं आपके मेरिड लाइग को प्रॉल्म कर सकता है लेकिन चंद धनु राशी में भावनात्मक उदारता अगर आप उदार रहें ओपन माइंड रहें तो चीजों को कंट्रूल किया जा सकता आप ऐसे पार्टनों की तलाश करें जो आशावादी हो यात्राओं को आनंद लेने वाला हो आप ऐसे जीवन साथी या बिजनस पार्टनों की और अट्रेक कर सकते हैं जो भावुक हो साकरात्मक हो घूमने फिरने का शौकीन हो रिस्ते में भावनात्मक उदारता हो और एक दूसरे के साथ रोमांच तलासने की इच्छा सकती रखता हो आईए मंगल की बात करते हैं मंगल धनुराशी में उस्साह बढ़ा देता है तो मतलब आप बहुत जादे इंटरप्राइजिंग होते हैं घूमना बहुत पसंद करते हैं यात्राओं के प्रती जुनून आपको बना देता है आप ट्रैवलर एक अच्छी ब्लॉगर बन सकते हैं ऐसे पती पत्नी को ढूंड सकते हैं आप ऐसे जीवन साथ ही आप पार्टनर की और अकरशित हो सकते हैं जो शीला हो, सासी हो, घूमने का शौकीन हो ये सारी चीज़े जो हैं मंगल लाके यहां देते हैं आगे चलने से पहले आपने स्पास केलकूलेटर से से भी हम से जूट सकते हैं रिपोर्ट बहुत normal rates में हैं और यहां पे कार्रमीक रिपोर्ट आपके marriage की report, career reports सारे report यहां पे नॉमनल रेट पे दिये हैं सारे chart का video analysis भी करवा सकते हैं आप प्रशनकुंडली, आपको अपने spouse calculator, सारे calculator free of cost एक बार यूज कीजिए आपको बहुत पहतीन लगए आप अपनी सास अपनी मदर इनलाओ फाद इनलाओ का नेचर कैसा होगा उनके लगन को भी आप यहां से देख सकते हैं एप और वेबसाइट के मात हैं हमसे चलिए और फ्री मैले से चाहिए तो आपको कोड सेक्शन पर जाना है फ सभी important है इसलिए यह मैं सोचे कि आपको reply नहीं मिला सभी का number आने दीजिए और बार बार आप बार सेम मैसेज ना किया कीजिए और सेम कोईशन आप पूछा कीजिए चलिए अब यहां पे हम बुद्ध की बात करते हैं बुद्ध धनूराशी में दार्सनिक चिंतन बनाता ह ऐसे जो लोग होते हैं चिंतन प्रिय होते हैं बहुत जादा philosophical बनाता है और ऐसा ही partner आप अटेक करता है आपको अपनी तरफ बलवान होता है जो ग्यान की गहराई पॉस्टिविटी दिस्टिकोन विस्तार की इच्छा रखता है तो अगर आप negative हैं तो आपका partner जो होगा वो बहुत जड़ा optimistic होगा और आपकी business को और आपकी married life को आगे बढ़ाएगा साथी साथ यहाँ पे रिस्तों में एक दूसरे से सीखना साकरात्मक दिस्टिकोन और भविश्य के लक्ष निधायट करने का एक मौका हो सकता है ठीक है जी आईए शुक्र देव की बात करते हैं अगर शुक्र देव बैठे हो यहाँ पे ब्रिस्पती के घर में शुक्र जो पार्टनर जो होगा आपको हमेशा एक अट्रेक करता हुआ दिखेगा आईए अगर शनी की बात कर लें शनी जो है अगर आपके प्रिस्पती के घर में तो शनी देव ब्रिस्पती का बहुत जादा सम्मान करते थे तो आपका पार्टनर भी आपका सम्मान करेगा शनी जो होता है आपके पार्टनर का बढ़ाता था और वो अपने पार्टनर के पत पर चलना पसंद करते थे तो यहाँ पर ब्रिस्पति की सारी बात अनुवाई जो थे वो शनीदे मानते थे उसी तरीके से आपका पार्टनर भी आपकी तरफ आकरशित होगा आपकी बातों को तो यहाँ पर यहाँ पर आपको अध्यात्मिक्ता की आउल लेके जाता है साथी साथ आपको हमेशा मोटिवेट करेगा साथी साथ अगर आप एक दूसरे की बात नहीं बानेंगे तो बैठ कर धैर करना भी यह आपको सिखाता है तो यह था आपका सभी ग्रहों का नौ नंबर में प्रभाओ फिर मिलते हैं नमस्कार जोतिश घर से कंसल्ट करना है तो आप एप को डाउनलोड कर लीजिए या फिर आप हमारी वेब साइट पे आकर चेक इन कर सकते हैं और यहां पे आपको वुक कॉल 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 रिक्वेस्ट चैट रिक्वेस्ट मिलता है एस साथ ही साथ और अगर आपको एस्प्लॉर से साहता लेनी है रिपोर्ट सेक्शन में जाना है तो आप रिपोर्ट पे क्लिक करके सारी साहता यहां से प्राफ्ट कर सकते हैं ना केवल यही अगर आपको लगता है कि आपको फ्री में भी एक जवाब चाहिए और आप हमसे और धैर रखना जैसे ही आपका नंबर आएगा आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा किसी प्रकार की और जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स आप देख सकते हैं साथ ही साथ आप में इमेल भी कर सकते हैं वो पर्सनल कंसल्टेशन के लिए का यह रादे रादे